तमिलनाडु के तंजावुर जिले में स्थित है वर्ल्ड फेमस बृहदेश्वर मंदिर। लगभग 1100 साल पुराने इस मंदिर की भव्यता देखते ही बनती है। विशाल गोपुरम, मूर्तियां और भित्ति चित्र हैं यहाँ। देखकर ही कारीगरों को प्रणाम करने का जी भी चाहता है। हालांकि इनमें से एक भित्ति चित्र ऐसा है जिसे बनाने वाले को अगर आप प्रणाम करते तो उसका जवाब होता हेलो हाउ आर यू. दरअसल बृहदेश्वर मंदिर के पूर्वी तरफ दीवार पर बने एक भित्ति चित्र में एक अजीब सा चेहरा बना हुआ है। सर पर हैट लगी है, कोट सा कुछ उसने पहना भी हुआ है और चेहरे पर उसके एक मुस्कान है। देखकर शक होता है कि ये तो किसी अंग्रेज सा दिखता है या यूरोपियन सा। इस चेहरे के पीछे कहानी किस्से के रूप में दर्ज है। बात है 19वीं सदी के एकदम शुरुआती सालों की। हुआ ये कि एक अंग्रेज ऑफिसर हुआ करते थे। सर्वे के काम के लिए मंदिर के गोपुरम पर चढ़ गए और साथ ले गए सैकड़ों किलो भारी एक इंस्ट्रूमेंट। गलती से इंस्ट्रूमेंट फिसला और गोपुरम के बगल की दीवार पर गिर गया और एक भित्ति चित्र में टूट-फूट हो गई। अब क्या करें? अब ये साहब थे बड़े माहिर किस्म के इंसान। लोग नाराज होंगे ये सोचकर उन्होंने कुछ दिन लगाकर भित्ति चित्र को रिस्टोर किया और एकदम नया सा बना दिया। हालांकि इस दौरान उन्होंने एक चालबाजी भी की। क्या किया? उन्होंने ओरिजिनल भित्ति चित्र की जगह अपना चेहरा बना दिया। इस तरह एक अंग्रेज का चेहरा बृहदेश्वर मंदिर पे हमेशा हमेशा के लिए दर्ज हो गया। जाहिर है ये काम चोरी का था, लेकिन इस अंग्रेज ऑफिसर ने एक और काम किया था जिसके लिए इनकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। क्या किया इन्होंने? भारत जिसे कहते हैं हम, इन्होंने इस देश का नक्शा बनाया। कैसे बनाया जानेंगे आज के एपिसोड में। नमस्ते, मैं हूं Nikhil और आप देख रहे हैं Tarikh, जिसमें आज कहानी भारत के नक्शे की। प्लासी के बाद भारत के नक्शे की जब हम बात करते हैं तो ऐसा नहीं कि यह नक्शा पहली बार किसी अंग्रेज ने बनाया हो। अंग्रेजों से पहले भी नक्शे का इस्तेमाल होता था, हिंदुस्तान में पढ़े लिखे लोग थे, लेकिन ये उतने सटीक नहीं थे। अंदाजे के आधार पर बने हुए नक्शे ये थे। जबकि ब्रिटेन में सर्वे तकनीक का इस्तेमाल काफी पहले शुरू हुआ था। साइंटिफिक सर्वे की हम बात कर रहे हैं। भारत में सर्वे की कहानी शुरू होती है 18वीं सदी से। प्लासी का युद्ध जीतने के बाद रॉबर्ट क्लाइव बंगाल का गवर्नर जनरल बना। सूबे पर पकड़ बनाने के लिए जरूरी था कि टैक्स का सही कलेक्शन हो और इसके लिए जरूरत थी सटीक नक्शों की। क्लाइव के दौर में जब पुराने नक्शों की पड़ताल की गई तो पता चला कि वो एक्यूरेट नहीं है। लिहाजा 1767 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने मेजर जेम्स रेनल नाम के अफसर को बंगाल के सर्वे की जिम्मेदारी दे दी। ये भारत में टोपोग्राफिक सर्वे की शुरुआत थी। साल 1799 में टीपू सुल्तान को हराकर अंग्रेजों ने मैसूर को भी अपने अधीन किया। मैसूर में भी सर्वे का काम शुरू हुआ। हालांकि मैसूर और बंगाल में सर्वे के काम को वो सफलता नहीं मिली जैसी उम्मीद थी। अंत में ये जिम्मेदारी मिली कर्नल William Lambton को। कौन थे ये? वही जिन्होंने बृहदेश्वर के मंदिर में अपनी ही तस्वीर बनवा दी। हालांकि इनका एक परिचय और है। भारत आने से पहले लैम्पटन अमेरिका और ब्रिटेन के बीच हुए युद्ध में हिस्सा ले चुके थे।
और इस दौरान अमेरिका में कई महीनों तक इन्हें युद्धबंदी बनकर रहना पड़ा था। साल सत्रह सौ छियानवे के आसपास से हिंदुस्तान आए। Astronomy की फील्ड में दिलचस्पी रखने वाले लैम्बटन को सर्वे में बड़ी अच्छी जानकारी थी, अनुभव भी था, इसलिए उन्हें सर्वे की जिम्मेदारी दी गई। हालांकि जैसा हमने पहले बताया, सर्वे के पीछे ईस्ट India Company का मेन मकसद अपनी टेरिटरी को मार्क करना था ताकि टैक्स इकट्ठा कर सकें, लेकिन सर्वे के पीछे लैम्बटन का मुख्य उद्देश्य दूसरा था। कंपनी का उद्देश्य दूसरा, लैम्बटन का उद्देश्य दूसरा। दरअसल हम जिस दौर की बात कर रहे हैं उस वक्त वैज्ञानिकों के सामने एक बड़ा सवाल था कि धरती गोल है, ये वो जानते थे, लेकिन जब यूरोप में सर्वे की कोशिश हुई तो पता चला कि धरती पूरी तरह गोल भी नहीं है, दोनों सिरों पर चपटी सी है और बीच में चौड़ी भी है, लगभग एक संतरे की तरह आप मान सकते हैं। अठारहवीं सदी आते आते ये बात पक्की हो चुकी थी कि धरती का कर्व स्फेयर यानी गोले जैसा नहीं है, गेंद की तरह नहीं है, लेकिन ये कर्व कितना है, कितने डिग्री का है, ये बात मालूम नहीं थी किसी को। और ये पता करना बड़ी टेढ़ी खीर भी थी, क्योंकि तब जीपीएस जैसी सुविधा नहीं थी कि गूगल मैप्स पर डाला और दिल्ली से नोएडा की दूरी आपने देख ली। पैदल चलकर नापना पड़ता था, बीच में पहाड़, नदियां, समंदर पड़ते थे। अब ये काम ऑब्वियसली दूभर था। तब सर्वे के लिए कैसे नापी गई थी दुनिया, ये जानने के लिए आपको पंडित Nain Singh रावत की कहानी सुननी चाहिए, जिन्होंने हजारों किलोमीटर पैदल चलकर तिब्बत को नापा और जो हाथ से माला के मनके गिनकर दूरी का पता कर लिया करते थे। Tarikh में हम उनके बारे में पहले बात कर चुके हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। बहरहाल William Lambton की कहानी पर हम आ रहे हैं वापस। लैम्बटन को जब सर्वे के काम के बारे में पता चला तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना इसी बहाने धरती की कमर का बल नाप लिया जाए। कर्वेचर की बात कर रहे हैं। लैम्बटन ने यह काम साल 1800 में शुरू करना चाहा, लेकिन दो साल की देर हो गई। कारण यह था कि सर्वे के लिए थियोडोलाइट नाम का एक उपकरण इस्तेमाल होता था, एक प्रकार का टेलीस्कोप समझिए। उस समय दुनिया में गिनती के तीन या चार Theodolites ही थे जो इस काम में लाए जा सकते थे। साल 1802 में आखिरकार ब्रिटेन से थियोडोलाइट मंगवाया गया और तब जाकर शुरुआत हुई द great trigonometric survey की। The great trigonometric survey हुआ कैसे, ये जानने से पहले कुछ चीजें आपको समझनी पड़ेंगी। शुरुआत करते हैं गालिब के एक शेर से। गालिब लिखते हैं, कम नहीं जलवागिरी में तेरे कूचे से बहिश्ता यही नक्शा है, बोले इस कदर आबाद नहीं। यानी स्वर्ग की खूबसूरती तेरी गली से कम नहीं है, नक्शा दोनों का सेम है, बस स्वर्ग तेरी गली जितना आबाद नहीं है। भला हो गालिब का पाला किसी गणितज्ञ से नहीं पड़ा, क्योंकि शायरी में नक्शा बनाना आसान है, कागज में भी नक्शा प्लेन होता है, लेकिन असली दुनिया होती है ऊबड़ खाबड़। छोटे से इलाके का नक्शा बनाना फिर भी आसान है, लेकिन एक बड़े इलाके का नक्शा तैयार करना, हिंदुस्तान जैसे जिसका कॉन्टिनेंटल साइज है लगभग, उसका नक्शा बनाना बड़ी टेढ़ी खीर है। इसके लिए ज़रूरत पड़ती है Triangulation की। ये क्या है? आठवीं कक्षा की trigonometry से आप समझिए। फर्ज कीजिए एक ट्रायंगल है जिसकी एक लाइन ज़मीन पर है। इसे आप बेस लाइन कहिए। ट्रायंगल की बाकी दो लाइन दूर एक पहाड़ की चोटी से मिलती हैं। आप ज़मीन पर लाइन की लंबाई माप लेंगे, आप फिर भी आसान है। इसके साथ अगर आपको पहाड़ से जुड़ने वाली दोनों लाइन से बनता हुआ एंगल पता चल जाए तो बेसिक Trigonometry से आप पहाड़ से दूरी कैलकुलेट कर सकते हैं। बस यही है Triangulation. हालांकि असलियत में Surveying में और काफ़ी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, लेकिन बेसिक प्रिंसिपल यही है Triangulation का। प्रिंसिपल समझने के बाद अब जानते हैं कि सर्वे का काम कैसे हुआ। 8 अप्रैल 1802 की तारीख थी। मद्रास यानी आज के चेन्नई के बीच पर एक सीधी रेखा खींचकर William Lambton ने द ग्रेट ट्रिग्नोमेट्रिक सर्वे की शुरुआत की। ये पहली बेसलाइन थी जिसे 100 फीट लंबी चेन से बनाया गया। इस चेन की कहानी भी अपने आप में दिलचस्प है। लंबी दूरी के लिए आप बार बार इंच टेप का इस्तेमाल तो कर नहीं सकते। इसके लिए खास फोल्डिंग चेन का इस्तेमाल होता था जो कई टुकड़ों से बनती थी। हर टुकड़े की लंबाई पहले से तय थी, इसलिए इन टुकड़ों को गिनकर आप एक टुकड़े की लंबाई से गुणा कर देते तो आपको कुल लंबाई मालूम चलती। लैम्बटन ने जो चेन इस्तेमाल की वो ब्रिटेन से चीन पहुंचाई जानी थी, लेकिन कुछ कारणों के चलते ये चेन कलकत्ते में रह गई। चेन को इस्तेमाल करने का तरीका भी वैसे लेकिन सिंपल नहीं था कि आप उसे ज़मीन पर बिछाएं और लाइन बन जाए। चेन सीध में लगे बक्सों में बंद रहती और उन बक्सों को ट्राइपॉड की मदद से ज़मीन से ऊपर खड़ा किया जाता। इसके अलावा हर बक्से में थर्मोमीटर लगा होता था ताकि लगातार टेम्परेचर चेक हो। ऐसा इसलिए क्योंकि गर्मी और ठंड से चेन सिकुड़ती है, फैलती भी है। आमतौर पर यह अंतर सिर्फ 1-2 इंच का होता है, लेकिन जब आप Triangulation के जरिए दूरी नाप रहे हों तो 1 इंच में बदलाव एंगल में बदलाव ला सकता है और एंगल में थोड़े से अंतर का मतलब कई किलोमीटरों का अंतर हो सकता है। इन दिक्कतों के चलते सिर्फ 12 किलोमीटर बेसलाइन बनाने के लिए William Lambton को सत्तावन दिन का वक्त लगा। इसके बाद सितंबर में Triangulation का काम शुरू हुआ। पहले फेज में मद्रास से कडलूर तक सर्वे किया गया। ब्रिटिश काल में कडलूर एक अहम पोर्ट हुआ करता था। मद्रास प्रेसिडेंसी में 1804 तक सर्वे करने के बाद लैम्बटन बंगलौर गए और इस तरह केरल आदि दक्षिण के इलाकों को ट्रायंगल में बांटते हुए 1809 तक दक्षिण के बड़े भूभाग का सर्वे उन्होंने पूरा कर लिया। इस सर्वे के दौरान तंजावुर में लैम्बटन बृहदेश्वर मंदिर के गोपुरम पर चढ़े थे, जो किस्सा हमने एकदम शुरू में आपको सुनाया। मजाक एक तरफ, लेकिन सर्वे का काम कितना कठिन होगा शब्दों में बताना मुश्किल है। लैम्बटन के लगभग 16 साल इस काम को अंजाम देने में लगे। उनके साथ लगभग 700 भारतीय और थे। इन लोगों ने 1000 किलोमीटर की दूरी नापी। लैम्बटन ने इस सर्वे के दौरान जो बेसलाइन बिछाई उनकी लंबाई 50 से 80 किलोमीटर तक थी। इसके लिए उन्हें घने जंगलों, पहाड़ों से गुजरना पड़ा, वो भी भारी भारी इंस्ट्रूमेंट्स को लेकर। बीमारियों का खतरा लगातार बना हुआ था और ऐसी एक बीमारी से साल 1823 में लैम्बटन की मृत्यु भी हो गई। उनके बाद ये जिम्मा संभाला जॉर्ज Everest ने, वही Everest जिनके नाम पर Mount Everest का नाम पड़ा।
Great Trigonometric Survey के दौरान ही Everest और केटू जैसी पीक्स की ऊंचाई नापी जा सकी। हालांकि यह काम Everest ने नहीं किया, लेकिन उनके योगदान के कारण Mount Everest को Everest का नाम मिला। Everest की ऊंचाई कैसे नापी गई, इस पर भी हम Tarikh में बात कर चुके हैं। उस एपिसोड का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। बहरहाल Everest की अगुवाई में हुए सर्वे पर वापस आते हैं। साल 1830 में Everest को सर्वेयर जनरल बनाया गया। इसके 13 साल बाद Everest वो काम करने में सफल हुए जिसका सपना लैम्बटन ने देखा था। उन्होंने भारत से होकर गुजरने वाले लॉन्गिट्यूड का आर्क कैलकुलेट किया। अब लॉन्गिट्यूड का अर्थ हम मान के चल रहे हैं, आप जानते होंगे, फिर भी रिवीजन के लिए संक्षेप में समझते हैं। पूरी दुनिया Navigation के हिसाब से या एक से दूसरी जगह यात्रा करने की सुविधा के हिसाब से ढेरों काल्पनिक रेखाओं में बांटी गई है। ऐसी भी है, ऐसी भी है। इन रेखाओं के चलते दुनिया के किसी भी स्थान को केवल दो कोऑर्डिनेट से दर्शाया जा सकता है। वहीं इन रेखाओं से समय का हिसाब किताब भी रखने में आसानी होती है। वर्टिकली यानी ऊपर से नीचे एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव की तरफ 24 रेखाएं खींची गईं। इन रेखाओं को रेखांश या लॉन्गिट्यूड कहते हैं। इसी तरह पूर्व से पश्चिम को जाने वाली रेखाएं जो होती हैं वो लैटिट्यूड कहलाती हैं। स्कूल में हम ऐसे याद रखते थे कि जो रेखा लेटी है वो लैटिट्यूड है। बहरहाल भारत में सर्वे से Everest ने पता लगाया कि लॉन्गिट्यूड कितना ज़्यादा मुड़ा है, यानी असल में धरती का बल्ज कितना है। उस समय इसे the great arc of meridian का नाम दिया गया। Everest के बाद दो लोग और सर्वेयर जनरल बने और अंत में 1871 में Great Trigonometric Survey का काम पूरा किया जा सका। इस सर्वे के जरिए पूरे भारत को कई छोटे-छोटे triangles में बांटकर नापा गया। सर्वे का ये जाल कितना बड़ा था आप स्क्रीन पर दिख रहे नक्शे में देख सकते हैं। कमाल की बात क्या है कि सर्वे इतना एक्यूरेट था कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी से कंपेयर करेंगे तो इसमें महज 0.002% का एरर था। Great Trigonometric Survey के पूरा होने के बाद भारत के नक्शे में लगातार सुधार भी हुए। आज़ादी के बाद लैम्बटन और Everest के सर्वे के आधार पर ही पूरे भारत का नक्शा बना, जो one is to fifty thousand के स्केल पर बनाया गया। यानी नक्शे में दिखने वाली 50,000 मीटर की दूरी नक्शे में 1 मीटर दर्ज की गई। सर्वे का ये काम हालांकि आज भी जारी है। मॉडर्न सैटेलाइट्स के जरिए कोशिश की जा रही है कि पूरे भारत का नक्शा one is to twenty five thousand के स्केल पर तैयार किया जा सके। इसी नोट पर आज के एपिसोड को रोकते हुए आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, जो जोटाई कमल ने और जतिन ने इसे रिकॉर्ड किया। आप देखते रहिए The Lallantop.